नमस्कार दोस्तों, Radiography Simplified में आप सभी का स्वागत है। आज का टॉपिक है directionalterms और इसको समझने के लिए एक मेरा दोस्त आपकी हेल्प करने वाला है। देखिए, देखने में थोड़ा सा शरारती है, इसके एक्सप्रेशन के लिए मैं आपसे माफ़ी माँगता हूँ, लेकिन ये आपको बहुत हेल्प करने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए, अगर आप directionalterms को समझना चाहते हैं तो उसके लिए आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि स्टैंडर्ड Anatomical Position होती क्या है। इस पर मैं वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, अगर आप इसको देखना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने आई बटन पर दे दिया है, लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूँ। So in this position patient stand upright, head and eyes are directed straight ahead, upper limbs are slightly away from the trunk, palms facing forward, thumbs pointing away from the body, legs are parallel with feet flat on the floor and facing forward. इस पोजीशन को एक रेफरेंस पोजीशन की तरह इस्तेमाल किया जाता है to describe human anatomy and physiology. It also helps to understand body movements as well as directionalterms. चलिए आप बात करते हैं directionalterm की। Directionalterm generally paired form में होती हैं और इनके जो मतलब होते हैं एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। For example anterior and posterior. Anterior का मतलब होता है ventral एंड इसका मतलब होता है टूवर्ड्स द फ्रंट, मतलब आपके आगे। And the posterior is also known as dorsal, it means toward the back, मतलब पीछे की तरफ। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख रहे हैं। मेरा दोस्त भी थोड़ा बोर हो रहा है, इसको भी अंदर ले लेते हैं। देखिए, जो फ्रंट का जो पार्ट होता है या आप कह सकते हैं जो आगे का हिस्सा होता है उसको हम बोलते हैं anterior, और जो बैक पोर्शन है उसको हम बोलते हैं posterior. अगर आपने ब्रेन का साइड व्यू देखा है या जब आप सी टी एम आर करते हैं तो उसके साइड सेक्शन को अगर आप देखेंगे then you will find frontal lobe is anterior to occipital lobe and you can say occipital lobe is posterior to frontal lobe. चलिए आपको एक और सिंपल एग्जांपल देता हूँ। जब आप चेस्ट एक्सरे करते हैं तब आप चेस्ट पीए व्यू को प्रेफर करते हैं। पीए का मतलब होता है posterior टू anterior. यहाँ पर हम बेसिकली सेंट्रल रे की डायरेक्शन को बताते हैं। मान लीजिए पेशेंट इरेक्ट खड़ा है तो सेंट्रल रे की डायरेक्शन कहाँ से होती है? From posterior and it emerge from anterior aspect, इसीलिए इसको चेस्ट पीए व्यू कहा जाता है। Next important pair of directionalterm is superior and inferior. Superior का मतलब होता है क्रेनियली या सेफेलिक, या इसको आप बोल सकते हैं टुवर्ड द हेड या अबव। Inferior को हम caudal भी बोलते हैं, इसका मतलब होता है टुवर्ड फीट और बिलो। चलिए इसको डायग्राम की मदद से समझने की कोशिश करते हैं। हम डायग्राम के साथ साथ अपने दोस्त की भी हेल्प लेंगे। ये अभी स्टैंडर्ड Anatomical Position में नहीं है, लेकिन समझाने के लिए ये काफ़ी है।
Superior का मतलब होता है अबव या towards the head and inferior का मतलब होता है बिलो या टूवर्ड्स फीट। उदाहरण के तौर पर superior वेना केवा जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को अपर पार्ट से हार्ट की तरफ लेके आती हैं, सिमिलरली inferior वेना केवा जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लोअर पार्ट से हार्ट की तरफ लेके आती है। So let's take a simple example. You can say eyes are superior to the nose और you can say nose is inferior to the eyes. Similarly when you do radiography of skull, you angle the beam in a specific direction for specific projections. मान लीजिए पेशेंट सुपाइन लेटा है और आप स्कल का कोई स्पेसिफिक प्रोजेक्शन कर रहे हैं, तो आप सेंट्रल रे की जो बीम को आप या तो टुवर्ड द हेड प्रोजेक्ट करेंगे या एंगल करेंगे, उसको हम बोलेंगे क्रेनियली या सेफेलिक, या आप सेंट्रल रे को एंगल करेंगे टुवर्ड द फीट, इसको हम बोलते हैं caudal या caudally. Now moving on to the next pair of directional term is proximal and distal. Proximal का मतलब होता है पास, distal का मतलब होता है दूर। इन terms का इस्तेमाल हम अपर एंड लोअर एक्सट्रीमिटीज को डिस्क्राइब करने में करते हैं। proximal मीन नियरेस्ट और closer to any point of reference और ओरिजिन और ट्रंक। इसका मतलब होता है कोई भी चीज़ जो पॉइंट ऑफ रेफरेंस या ओरिजिन या ट्रंक के पास में होती है। इसके लिए एक वर्ड है, इसको हम बोलते हैं प्रॉक्सिमिटी। इसका मतलब होता है नियरेस्ट या पास में। Distal mean anything which is far away from the point of reference, origin और ट्रंक। मतलब कोई भी चीज़ जो रेफरेंस पॉइंट, ओरिजिन या ट्रंक से दूर है। इसको याद करने के लिए एक शब्द है डिस्टेंस, इसका मतलब होता है दूरी। चलिए इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख रहे हैं, शोल्डर जॉइंट जो होता है it is nearest to the point of origin, तो आप ये कह सकते हैं कि shoulder is proximal to the elbow joint, और आप ये भी कह सकते हैं कि elbow joint is distal to the shoulder joint. उसी प्रकार जब हम लोअर एक्सट्रीमिटीज को डिस्क्राइब करते हैं तो हम ये कह सकते हैं कि hip joint is proximal to knee joint, और आप ये भी कह सकते हैं knee joint is distal to the hip joint. Next is medial and lateral. जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में समझाया था और बॉडी प्लेन्स के बारे में बताया था कि सजाइटल प्लेन जब बॉडी के मिड लाइन से पास करता है तो बॉडी को दो इक्वल हाफ में डिवाइड करता है, which is right and left side. और जब ये मिड लाइन से पास करता है तो इसको हम बोलते हैं मिड सजाइटल प्लेन, medial या मिड लाइन बोलते हैं। medial का मतलब होता है टुवर्ड द मिड लाइन और मिडल ऑफ द बॉडी। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख रहे हैं, anything which is closer to the mid line उसको हम बोलते हैं medial. Lateral means distal from mid line और median. You can say anything which is away from the body mid line और medial.
I will give you an example. Navel is located medially because it is near the midline. Similarly, arms are located laterally because it is away from the body midline. अगर Radiographic Positioning का एग्जाम्पल लें तो मैं आपको बता दूं, जब आप हिप का एपी व्यू करते हो तब आप लेग को मीडियली रोटेट करते हो। That mean you are rotating the lower limb towards the midline of the body. We can also use it to describe the internal structure of the body. For example, you can say lungs is lateral to the heart, or you can say heart is medial to the lungs. The next pair of directional term is unilateral and bilateral. Unilateral का मतलब होता है involving the one side of the body, because uni का मतलब होता है one और single. Similarly, bilateral का मतलब होता है involving the both side of the body, because bi का मतलब होता है both. चलिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए एक पेशेंट है जिसके केवल एक ही आर्म पर रैशेस हैं, तो आप बोलोगे unilateral रैशेस क्योंकि ये एक ही साइड को इन्वॉल्व कर रहे हैं। सिमिलरली अगर किसी पेशेंट के दोनों साइड में रैशेस हैं या दोनों आर्म्स में रैशेस हैं तो आप बोलेंगे ये रैशेस Bilateral हैं क्योंकि ये दोनों साइड को इन्वॉल्व कर रहे हैं। The next pair of directional term is superficial and deep. Superficial mean a position closer to the surface of the body. For example, skin is superficial to bone. आप कह सकते हैं स्किन जो होती है वो बोन की superficial होती है। Second is deep. It mean position further away from the surface of the body. For example, brain is deep to the skull. आप कह सकते हैं जो ब्रेन होता है वो स्कल से डीप होता है। Now moving on to the next pair of directional term, it is ipsilateral, which means on the same side of the body. Ipsi का मतलब होता है same, and contralateral means on the opposite side of the body, because contra का मतलब होता है अपोजिट साइड। चलिए इसके कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। मान लीजिए ये पेशेंट है, आप इसके राइट आर्म को उसके राइट लेग से कंपेयर कर रहे हैं तो हम बोलेंगे ये ipsilateral है क्योंकि ये सेम साइड में है। और अगर आप इसके राइट आर्म को इसके लेफ्ट आर्म से कंपेयर कर रहे हैं तब हम बोलेंगे ये contralateral है क्योंकि ये अपोजिट साइड में है। Next is supine and prone. In terms को जनरली directionalterm में इंक्लूड नहीं किया जाता, फिर भी मैंने इनको मेंशन कर दिया है। सुपाइन का मतलब होता है लेइंग ऑन द बैक, मतलब फेस अप। सिमिलरली प्रॉन का मतलब होता है लेइंग फेस डाउन। मान लीजिए ये पेशेंट है और ये पीठ के बल लेटा है, मतलब बैक पे लेटा है और इसका जो फेस है ये ऊपर की तरफ है, तो इसको बोलते हैं हम सुपाइन पोजीशन। अगर पेशेंट पेट के बल लेटा है और उसका फेस डाउन है, इसको हम बोलते हैं प्रोन पोजीशन। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट directionalterm की, which is parietal. It's mean relating to the body cavity wall. ये बॉडी कैविटी वॉल से रिलेटेड होता है। Next is visceral. It's mean relating to the organs within the body cavity. Body cavity के अंदर जो ऑर्गन होते हैं ये इससे रिलेटेड होता है। Let's take an example. Lungs are covered by a membrane called pleural membrane. It has two layer. First layer is called parietal pleura as it related to the body cavity, means it is the outermost layer.
Second layer is called visceral pleura which covers the lungs. It is called visceral because it is related to the organ within the body cavity. चलिए अब मूव करते हैं नेक्स्ट direction term की तरफ, which is axial. It mean around the central axis. Intermediate का मतलब होता है between the two structures. For example, uh, knee is located between hip joint and ankle joint. Similarly, elbow joint is located between shoulder and wrist joint.
यही था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक कीजिए, share कीजिए, मेरे चैनल को ज़रूर subscribe कीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। thanks for watching. jai hind.